रूस युक्रेन युद्ध हर गुजरते दिन के साथ खतरनाक होता जा रहा है। रूस युक्रेन को लेकर बड़ा दावा किया है। रूस की सीमा से लगे सूमी इलाके में युक्रेनी शहर अक्तिरका के पास रूस ने युक्रेन की एक सैन बेस को निशाना बनाया। इस हमले में अधिकतर होविजर तोपे तबाह हो गई। युक्रेन ने अब तक इस हमले की पुष्टी नहीं की है। रूस के रक्षा मंत्राले ने बताया कि रूसी सैनिकों ने युक्रेन में चुलाया जा रहे। अपने विशेश सैन अभियान में बीते मंगलवार 131 इलाकों में युक्रेनी सेना और उसके सैन ने साजो सामान को तबाह किया। साथी एक रडार स्टेशन को भी नस्ट किया। रूसी सेना ने पिछले दिनों कुप्यान सक इलाके में करीब 25 युक्रेनी सैनिकों कुमार किराया। साथी दो मोटर वाहन, एक 155 mm M777 होविजर और अमेर्की 105 mm M1199 तोखाने बंदूग को भी तबाह किया है। इसके अलावा रूस ने 42 गार्ड डिवीजन की UAV टीम ने रैबो टीनों के पास दुश्मन के गड़ को नश्ट किया। रूस ने अपने हमले की पुष्टी करते हुए वीडियो भी जारी किया है। कामी केस ड्रोन ने AFU की किले बंदी को भेदते हुए कमसिकम आठ युक्रेनी जवानों को धेर करने में काम्यादी हासिल की। वहीं एक और वीडियो में देखा जा सकता है कि क्रीमियम पैराट्रूपर्स युक्रेन के सशस्त्र बनों के बगतर बंद वाहन पर आसमान सिबं बरसाते हैं। साथ ही वर्बो वॉय के पास युक्रेनी सैनिकों के रोटेशन को विफल करने के लिए फगोट एटी जीम सिस्टम का इस्तमाल करते हैं। रूस अपने हाइटेक हतियारों के दम पर युक्रेन को मात देने में अब तक काफी हद तक सफल रहा है। चन वीडियो में सूपर कैम फिक्स्ट विंग टोही ड्रोन की मदद से रूसी पैराडूपर्स पहले युक्रेनी सैनिकों की पहचान करते हैं और उसके बाद उन पर सठीक हमला कर टार्गेट को तबाह कर देते हैं। बताया जाता है कि टोही स्पॉटर बिजली की तेजी से टार्गेट का अलर्ट एटी जीम टीम को भेजता है जिससे सटीक हमला कर एएफ्यू बक्तरबंद कर्मियों के वहन को नश्ट कर देता है। रूसी रक्षामंत्राले के मुताबिक एयरबॉर्ण डिवीजन की हिंसक कारवाईयों के चलते विदेशी निर्मिट बक्तरबंद वहनों पर हमला कर उने निस्ते नाबूत कर दिया। रूसी सेना की ओर से जारी किये गए एक और वीडियो में देखा जा सकता है कि यूग ग्रूप ऑफ फोर्सेस के बी एमपी 3 क्रू ने और तो मुवस्क दिशा में बाडले इंफैंट्री फाइटिंग वैकिल और यूक्रेनी सशस्त्रबलों को खत्म किया। एक सोपचासवी मोटराइज राइफल डिवीजन ने जंगल में यूक्रेनी सेनिकों की छीपी हुई स्थिती का पता लगाया। जिसका अलर्ट तुरंद कमांड पोस्ट को दिया गया। इसकी कुछ मिंटों के भीतरी रूसी बी एमपी 3 इंफैंट्री फाइटिंग वैकिल ने टार्गेट पर सटीक वार कर यूक्रेनी सेना के मकसद को चूर-चूर किया। दावा किया जाता है कि काउंटर अटैक में 10 यूक्रेनी सेनिक मारे भी गए। झावा कि भीतर बीतर यूर कर भीतरो है कि लिए यूपay भीतर वारी प्रून।